नमस्कार, आप देख रहे हैं सीएमएन, मैं हूं आपके साथ कनिका। स्वागत है आपका खास पेशकश में।
आप देख रहे हैं CMN News, मैं हूं आपके साथ मुशर्रफ राणा। आज हम पहुंचे हैं उत्तर प्रदेश के जिला शामली गांव नाई नंगला में, जहां एक राजपूत सभा का आयोजन किया गया और इसमें मुख्य अतिथि के तौर पर शेर सिंह राणा जी पहुंचे हैं। और आइए हम शेर सिंह राणा जी से जानते हैं जो ये सभा का आयोजन किया है इसका मुख्य उद्देश्य क्या है।
देखिए, आज की जो सभा का मुख्य उद्देश्य है नाई नगला नईम में, वो है पुलवामा में जो शहीद हुए हैं हमारे 40 सीआरपीएफ के जवान, उनके आत्मा की शांति के लिए, देश में एक हौसला बनाने के लिए कि पूरा देश एक है, उसका एक मैसेज देने के लिए आज इस कार्यक्रम का आयोजन किया है। और इस कार्यक्रम के आयोजन में हमारे अब्दुल सत्तार भाई हैं, हमारे नावेद भाई हैं, एक मुस्लिम हामिद भाई हैं और मुस्लिम हिन्दू मुस्लिम राजपूत जो एक समिति है जो समाज में एकता के लिए काम करती है, उसका ये उनके सहयोग से ये आयोजन आज किया गया है।
आज अब अभी आपने एक पार्टी का गठन किया है, उसकी रणनीति क्या है आगे चुनाव को लेकर?
जी, उसकी एक ही रणनीति है कि जो स्वर्ण समाज है, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो, उनकी आवाज़ रखने के लिए, उनका पक्ष रखने के लिए विधानसभा लोकसभा में इस राष्ट्रवादी जनलोक पार्टी का गठन किया गया है। मैं अभी विस्तार से बताता, लेकिन किन्हीं कारणों से आज उस पर विस्तार से नहीं बता पाए। और अब जो है ये जो पार्टी है हमारी, इसमें हर चीज़ में जो हमारे मुस्लिम मुस्लिम भाई हैं, उनका चाहे वो पार्टी के पदाधिकारी हों, चाहे वो पार्टी के रजिस्ट्रेशन में जो नाम भेजे जाएंगे वो हों, चाहे वो आगे आने वाले जब हमें सत्ता प्राप्त होगी, चाहे नौकरी बिजनेस जो भी हमें प्राप्त होगा सत्ता हासिल करने के बाद, उसमें उनकी समान भागीदारी रखी गई है।
शेर सिंह राणा जी, जो पुलवामा में पुलवामा में हमला हुआ है, हमारे 40 से 42 जवान शहीद हुए हैं, पाकिस्तान को क्या कुछ संदेश देना चाहोगे आप इसके बारे में?
देखिए, पाकिस्तान को एक ही संदेश है कि ये एक देश है जिसका नाम भारत है, चाहे हिंदू मुसलमान सिख ईसाई चाहे कोई भी हो, हम सब एक साथ मिलकर जो भी हमारे देश के खिलाफ जो है कुछ गलत करेगा या सोचेगा, उसको हम कड़ाई के साथ जो है जवाब देंगे। क्योंकि ऐसा देखिए, कई लोग ये देश में आरोप लगाते हैं हमारे मुसलमान भाइयों के ऊपर कि अ, उनकी जो नीयत है उसमें खोट दिखाने के प्रयास करते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं ये सिर्फ वोट बैंक की राजनीति करती है कुछ राजनीतिक पार्टियां।
कहीं ना कहीं इस हमले को इस्लाम धर्म से भी जोड़ा जा रहा है, कुछ राजनीतिक पार्टियां ऐसा नाम दे रही हैं, इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं?
मैं इसको बहुत ही ख़राब नज़रिए से देखता हूँ और ये बहुत ही घटिया बात है। और ये जो आज का कार्यक्रम है ये उन सबके मुंह पर एक तमाचा है। ये मैं आपको बहुत दिल से ये बात बोल रहा हूँ। जैसा आपको मालूम होगा, मैं आपको बताऊँ, मैं बहुत साल तिहाड़ जेल में रहा हूँ, तेरह साल। ऐसा कोई देश में आतंकवादी नहीं है जो मेरे साथ जेल में ना रहा हो।
कश्मीर के जितने भी टेररिस्ट हैं, जितने भी बड़े टेररिस्ट हैं, वो करीब करीब मेरे साथ रहे हैं और एक दो दिन नहीं रहे हैं, कई कई साल रहे हैं।
कहीं ना कहीं आप अफगानिस्तान भी गए थे,
मेरी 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 उन लोगों से बातचीत होती थी इस बारे में। मैं आपको बता दूं, वो मुझसे खुद ये बात स्वीकार करते थे कश्मीरी आतंकवादी कि अगर हिंदुस्तान का मुसलमान हमारे मूवमेंट में साथ दे दे तो कश्मीर दो मिनट में जो है आज़ाद हो जाएगा। कई बार उन्होंने मुझे खुद ये बताया कि उन्होंने कई प्रयास किए इस इलाके में जो मौजूद मुसलमान लीडर हैं उनसे संपर्क करके उनकी सहायता लेने का, या जो हमारे मुसलमान भाई हैं उनसे समर्थन लेने का, लेकिन किसी ने भी उनका साथ नहीं दिया। और यही कारण है आप कभी नहीं देखेंगे कि किसी कश्मीरी मूवमेंट में किसी हमारे इधर के मुसलमान भाई का उसमें हाथ रहा हो।
आप अफगानिस्तान के अंदर भी तीन महीने रहे, पृथ्वीराज चौहान जी की जो अस्थियाँ लाने में आपने कामयाबी हासिल की है और कहीं ना कहीं राजपूत समाज का भी आपने गर्व से सीना चौड़ा किया, इसके बारे में आप क्या कहना वो सफ़र बताइए आप हमें, कैसे की कठिनाई।
जी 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 बिल्कुल सही है। जी, मैं सन 2004 में जब मुझे ये मालूम पड़ा था कि भाई ऐसे ऐसे जो हमारे आखिरी भारतीय सम्राट पृथ्वीराज चौहान जी, उनकी समाधि वहाँ पर थी और उनके साथ जूते चप्पल मार के उनका अपमान करते हैं, तो तिहाड़ जेल से भागकर मैं अफ़गानिस्तान गया और मैंने वहाँ पे देखा कि जो एक गजनी एक जगह है उसके पास में मोहम्मद गौरी, पृथ्वीराज चौहान और चंद्रबरदाई की तीनों की जो कब्र हैं वो एक साथ थी। मैंने, क्योंकि पृथ्वीराज चौहान जी और चंद्रबरदाई जी उनकी ही समाधि से हमें मतलब था, उनको मैंने खोदा और वापस लेकर आया। जो मेरे साथी थे, जब उन्होंने ये कहा कि भाई हम मोहम्मद गौरी की जो कब्र है उसको नुकसान पहुंचाएंगे या पहुंचाने का मेरे सामने जब प्रयास किया, उसके लिए हमने देखो उनको मना किया और ऐसा करने भी नहीं दिया। इसलिए नहीं करने दिया, अगर हम भी ऐसा करते तो फिर उनमें और हमारे में क्या अंतर रह जाएगा। इसके अलावा जो आदमी जीवित नहीं है, जिसके मृत्यु हो चुकी, चाहे वो किसी भी जाति धर्म या कोई भी क्यों ना हो, आपका दुश्मन भी क्यों ना हो, उसको बेइज्जत करना या उसकी लिए कुछ ख़राब बोलना मुझे नहीं लगता कि कोई अच्छी बात है। हम जिस काम के लिए गए थे हमने वो काम किया, उनकी समाधि को खोद के वापस लेकर आए। मोहम्मद गौरी को वो लोग वहाँ पे बहुत इज्जत और मान सम्मान से मानते हैं, तो उनकी भावनाओं को हम क्यों ठेस पहुँचाएं, वो उनको माने, हम जिसको मानते हैं हम उसको ले आए। हाँ, वो गलत काम करते थे, उनके ऊपर जूते चप्पल मार के वो हमने उसको बंद कर दिया।
अभी चुनाव आने वाले हैं, आप देश का प्रधानमंत्री किसको देखना चाहेंगे, राहुल गांधी या नरेंद्र मोदी, किसको देखना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो अपने आप को और अब्दुल सत्तार भाई को प्रधानमंत्री देखना चाहता हूँ। हम क्यों उनको देखेंगे? हाँ, हम उनको क्यों देखेंगे? एक राजनीतिक पार्टी जिसका आपने नाम लिया नरेंद्र मोदी जी का, वो ये बोलते हैं कि छप्पन इंच का सीना है, लेकिन मैं आपके माध्यम से बता दूं, इस समय छप्पन इंच के सीने की ज़रूरत नहीं है। सीना चाहे भले छत्तीस इंच का होता, लेकिन उसमें दिल होना चाहिए था शेर सिंह राणा का, अब्दुल सत्तार का, तब कुछ काम होता। ठीक है नहीं?
सर लास्ट में एक क्वेश्चन, पाकिस्तान को क्या संदेश देना चाहोगे इस हमले के ऊपर जो करे
हाँ, देखिए, पाकिस्तान को मेरा एक ही संदेश है कि उनको ऐसे घटियापन से लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए। और उनको मैं क्या कहूँ, मैं अपने देश के जो राजनीतिक दल हैं उनको कहूँगा कि अगर कोई आदमी, कोई देश हमारे देश के लिए जो है गलत भावना रखता है तो उसके साथ सख्ताई से पेश आए। देखिए, यहाँ पे हम जो भी लोग यहाँ रहते हैं, चाहे वो किसी भी जाति धर्म के हों, किसी भी हाल में हम कभी भी पाकिस्तान का या किसी भी देश का जो हमारे खिलाफ काम करता है उसका समर्थन नहीं कर सकते, क्योंकि कोई ऐसा बम नहीं बना। जब लोग हमारे मुसलमान समाज भाइयों के लिए गलत बात बोलते हैं तो मैं उनको ये बोलता हूँ कि आप लोग मूर्ख लोग हो, क्या कोई ऐसा बम बना है क्या कि जो अगर उधर पाकिस्तान से गिरेगा तो सिर्फ यहाँ हिंदू हिंदू को मार देगा, मुसलमान बच जाएंगे? क्या कोई ऐसा बम है क्या दुनिया में? तो वो उसमें तो सभी लोगों की मृत्यु होनी है। तो भाई हमें सबकी जब जान जानी है तो सबको बचानी भी है। और यही कारण है कि देश का जो मुसलमान समाज है वो कभी भी उनका साथ ना दिया है ना देगा। और ये जो मूवमेंट है जो कश्मीर का जिसकी आप बात करते हैं, ये भी कोई इस्लामिक मूवमेंट नहीं है, ये एक ज़मीन के टुकड़े के लिए लड़ाई है। उनकी इच्छा है कि भाई वो अलग हों और हमारी इच्छा है कि वो हमारे साथ रहें। सौ बात की एक बात यह है, और जिसके पास हम में दम है तो हम उसको अपने साथ मिला के रखेंगे। भाई हमें, हम उन, मैं उनको कश्मीरी जो मेरे साथ टेररिस्ट थे उनसे मजाक करता था, वो कहते, मैंने कहा कि भाई हिंदुस्तान का मुसलमान आपका कैसा साथ दे देगा, उनको भी तो हनीमून मनाने कश्मीर जाना है, तुम जो है अगर उधर मिला लोगे तो फिर पासपोर्ट लेके जाना पड़ेगा हमें, फिर हम क्यों भाई तुम्हें अलग होने दें हैं। तो हंसी मजाक वाली बात है, लेकिन ये सीरियस बात भी है कि देखो जो पूरा देश मुसलमान भाइयों का भी है, अगर इस चीज़ से कोई चीज़ टूटेगी तो वो उनकी भी टूटेगी। ऐसा नहीं है कोई ठेकेदारी नहीं है हमारी, ठीक है, जितना हमारा हिस्सा है, हमारा हक है किसी चीज़ पे, इतना ही उनका भी है। तो अगर यहाँ से कोई चीज़ तोड़ दी जाएगी तो उनका भी तो उतना ही नुकसान होगा। तो वो साथ है, मेरे को तो इसमें कोई एक परसेंट डाउट नहीं है। और ये जो कार्यक्रम आज रखा गया है ना, राजपूताना मुस्लिम मुस्लिम हिंदू मुस्लिम राजपूत वेलफेयर की तरफ से, ये इसकी मिसाल है।
मुस्लिम राजपूत वेलफेयर एसोसिएशन।
आपके सामने पूरा कार्यक्रम का आयोजन हुआ। यहाँ पे नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा लोग जो है वो मुस्लिम राजपूत ही हैं इस कार्यक्रम में मौजूद, दस परसेंट ही हिंदू राजपूत हैं। तो ये तो कार्यक्रम ही उन्होंने रखा है, तो मैं उनका बहुत धन्यवाद करूंगा। और आगे जो है अपने अब्दुल, अब्दुल सत्तार जी बताएंगे।
ये मुस्लिम राजपूत वेलफेयर एसोसिएशन पिछले चौदह सालों से काम कर रही है। अभी तक हम लोगों ने मुसलमान राजपूतों में काम किया है और हम लोगों ने एक नारा दिया अपनी कौम को कि इल्म इत्तेहाद तरक्की। अगर इल्म होगा तो और इत्तेहाद होगा तो तरक्की बड़ी आसानी से मिल जाएगी। और इस वक्त जो हिंदुस्तान का माहौल है, हमने ये महसूस किया कि सिर्फ हमें सिर्फ मुस्लिम राजपूतों तक महदूद नहीं होना चाहिए। इस वक्त ज़रूरत है कि इस देश के अमन के लिए, इस देश की राजनीतिक जो फ़िलहाल एक लाइन चल रही है और जो दिशा और दशा है उसको सही दिशा में लाने के लिए ज़रूरत है कि हम एक अमन का पैगाम लेकर के आगे बढ़ें। और इस अमन के पैगाम के तहत ही इस मुस्लिम राजपूत वेलफेयर एसोसिएशन ने।
तमाम हिंदू राजपूत भाइयों को यहाँ पर मिलाया है। हिंदू मुस्लिम राजपूत इसलिए बुलाए हैं कि पहले अपना परिवार इकट्ठा हो जाए, उसके बाद में फिर हम पूरा हिंदुस्तान हमारा है और ये हिंदुस्तान सबका है और हिंदुस्तान में सभी का, सभी का हक है। इसमें कोई ना हिंदू कह सकता कि मेरा ये मुल्क है, क्योंकि इस मुल्क के लिए आज़ादी की लड़ाई में सभी ने अपना खून बहाया है और हम यहीं पर जन्म जन्म हुआ है, यहीं पर हम खाते पीते हैं, यहीं पर हमें मरना है, यहीं पर हमें हमारी जो बुढ़ापा जवानी यहीं पर होनी है और इसी मिट्टी में हमें दफन होना है। तो इस वक्त जो भी अगर कोई मुसलमान ये सोचता है कि मैं इस मुल्क के साथ में गद्दारी करूं, तो उस उससे बड़ा दुश्मन कोई हो नहीं सकता। अगर कोई हिंदू जो सोचता है कि ये मुल्क मेरा है, तो मैं उससे बड़ा आतंकवादी कोई नहीं समझता, क्योंकि ये मुल्क सभी का है और ये गंगा जमनी तहजीब है और ये मुल्क तरक्की तभी करेगा जब दोनों पहिए साथ साथ गाड़ी के दौड़ेंगे और तभी ये गाड़ी आगे दौड़ेगी और तरक्की की राह पर ये मुल्क आएगा। और फिर एक दिन वो आएगा कि सभी लोग कह उठेंगे, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलसिता हमारा, और मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। जय हिंद।
काफ़ी बच्चों को भी सम्मानित किया गया
हाँ, ये संस्था लगभग पच्चीस हज़ार बच्चों को अब तक सम्मानित कर चुकी है। आज आ, आपने देखा होगा कि आज भी हमने काफ़ी बच्चों को, सैकड़ों बच्चों को यहाँ पर सम्मानित किया है। और क्योंकि देश में अगर तरक्की करनी है तो दो ताकतों का होना ज़रूरी है, एक कलम की ताकत और एक होती है वोट की ताकत। तो ये मैसेज ये संस्था दे रही है, ये तहरीक दे रही है, शेर सिंह राणा और राव अब्दुल सत्तार ये तहरीक लेकर के चले हैं कि हमारा नौजवान जो 25 साल से कम उम्र का है वो तो कलम की पावर हाथ में ले, और जो इससे ऊपर का है वो वोट की पावर का इस्तेमाल करे। और मैं कोई सियासतदान नहीं हूँ, लेकिन मैं एक मैं सोशल रिफॉर्मर हूँ और मैं ये सोशल रिफॉर्म के तौर पर ये आइडियोलॉजी डेवलप करना चाहता हूँ कि जिस समाज के अंदर एक राजनीतिक सोच मर जाती है वो समाज दफन हो जाता है। और आज हम ये राजपुताना के लिए सियासी सोच को भी डेवलप कर रहे हैं और ये पावर जो है, जो कलम की पावर है उसको भी डेवलप कर रहे हैं और एकता की पावर को भी डेवलप कर रहे हैं और पूरे हिंदुस्तान को एक सूत्र में जैसे राजपूतान राजपूतों ने पहले बांधा था, फिर उसी एक सूत्र में बांध कर करके एक रॉयल ब्लड की तरह से, एक शहंशाह की तरफ से पूरे हिंदुस्तान को एक सूत्र में बांध करके किसी के साथ में कोई नाइंसाफ़ी नहीं होगी, गरीब को उसका हक मिलेगा, मजलूम को उसको इंसाफ मिलेगा और जो लोग जालिम हैं उनको सज़ा मिलेगी और भूखे को खाना मिलेगा और जिसके पास घर नहीं है उसको छत मिलेगी और जो लोग इंसाफ के लिए तरस रहे हैं उनको इंसाफ दिलाएगा ये राजपुताना मिशन। और इसके लिए हम सब लोग आगे बढ़ रहे हैं और मेरे जो नेता हैं, मेरे जो भाई हैं, मेरे बड़े भाई हैं, इस मुहिम में मेरे साथ हैं, मैं इनके साथ हूँ और पूरा राजपुताना एक दूसरे के साथ है। इसी सोच को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं और ये मुल्क हमारा है। एक दिन वो होगा कि लोग इसे फिर सोने की चिड़िया कहेंगे।
एजुकेशन के लिए मतलब अवार्ड दिया है, मैं बीएड कर रहा हूँ इस वक्त और मैंने मौलवियत किया दारुल उलूम देवबंद से। तो मास्टर अब्दुल सत्तार साहब ने जो ये प्रोग्राम इन मुनक़िद किया है, बहुत अच्छा प्रोग्राम है कि हिंदू मुसलमानों के दरमियान जो एक खाई हो गई है ना, मुसलमानों में हिंदू राजपूत मुसलमान राजपूतों में एक खाई एक पैदा हो गई, उसको दूर करने के लिए इन्होंने ये काम किया और बहुत अच्छा कदम है उनका, मैं उनकी तारीफ़ करता हूँ।
मौलाना साहब, आप ये बताइए, पुलवामा जो हमला हुआ,
देखिए, इस्लाम इस्लाम का तो दहशतगर्दी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये सब तो एक मतलब कम्युनिकल करने के लिए फिर इसको इलेक्शन को सांप्रदायिक रूप देने के लिए लोग करते हैं, ये बिल्कुल गलत है। और जिन लोगों।
इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि एक तो जो फिरका प्रस्तावकों ने हिंदू मुस्लिम को बांटने की राजनीति कर रहे हैं, उसको हम हिंदू मुस्लिम को एक मैसेज जाएगा, एक समाज में मैसेज आएगा कि हिंदू मुस्लिम एक हो चुकी है और हमारा एक संगठन है हिंदू मुस्लिम राजपूत एकता। हमारा संगठन ये है कि हम अपने अपने समाज को मजबूत कर रहे हैं, जिससे कि हम दूसरे समाज को फिर मजबूत करेंगे। हम ये नहीं कि हम अपने समाज को लेकर चल रहे हैं, हम सर्व समाज को लेकर चल रहे हैं। सबसे पहले हम अपने समाज को, अपने घर को मजबूत लेकर चल रहे हैं, अपने हिंदू मुस्लिम राजपूत एकता मंच के माध्यम से इसे मजबूत करके हम सर्व समाज की बात करेंगे और हम चाहेंगे कि हम हिंदू मुस्लिम में न बटकर एक सूत्र में बनकर हमारे देश की विकास की, मतलब देश की राज, विकास की राजनीति होनी चाहिए और अमन चैन शांति कायम होनी चाहिए। और जी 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 वो इसलिए दिया गया हमारी हौसला अफजाई के लिए कि हम लोग अच्छा काम करें समाज में।
आपको इस मंच पर अवार्ड दिया गया है, किस लिए दिया गया अवार्ड,
फिलहाल खास पेशकश में इतना ही, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।